Hi everyone and welcome to educaptain. तो यार ये हमारा फ्लेमिंगो बुक का जो lost Spring चैप्टर है इसका पार्ट नंबर टू है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ इससे पहले पार्ट नंबर वन जिसके अंदर हमने हमारे साहिब आलम की प्रॉपर पूरी स्टोरी जानी थी वो ज़रूर देखी होगी। इस वाली वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा प्रॉपर मुकेश वाली जो हमारी स्टोरी है जो कि फिरोजाबाद के अंदर रहते हैं और चूड़ियों का काम करते हैं, उनका दुख दर्द हमारे ऑथर ने कितने अच्छी तरीके से बताया है, वो सारी स्टोरी जो है इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं। सारे ही इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स हैं हमारे उनके प्रॉपर मीनिंग्स मैंने प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ लिखी हुई है, आप उन्हें अपने रजिस्टर के अंदर नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो पीडीएफ है वो आपको educaptain की एप्लीकेशन आपको प्ले प्ले स्टोर से कर लेनी है डाउनलोड। वहां पर आपको फ्री कोर्स के अंदर जाना है, आपकी Class 12th की एक प्लेलिस्ट वहां पे बनी हुई है, वहां पे हर एक चैप्टर के फ्लेमिंगो के हर एक चैप्टर के आपको पीडीएफ के अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अरेंज करके मैंने रखे हुए हैं, तो उनको जरूर देखना है। वहीं अगर आपका एग्जाम 24 घंटे के अंदर अंदर है, मतलब 24 घंटे से कम टाइम आपके पास है, तो इस चैप्टर के एंड में मैंने एक क्वेश्चन दिया हुआ है, उसकी प्रैक्टिस करके ज़रूर जाना, एटलीस्ट उस क्वेश्चन के बारे में सोच के आप लोग ज़रूर जाना, आपका ये चैप्टर प्रॉपर तैयार हो जाएगा। तो बिना किसी समय के चलते हैं आगे।
educaptain के साथ अपने सपने साकार करें, बोर्ड्स हो या सीयूईटी हम आपके साथ चले, स्टेप बाय स्टेप हम आपको करें गाइड, टॉपर्स की गिनती में आप अपने नाम रहे। ये मजा भी पढ़ाई भी ये Boards Booster, कोई वजह नहीं भाई से ना नो तू कर, तुम भी टॉपर टॉप कर विद educaptain है ये मजा भी पढ़ाई भी ये Boards Booster. तुम भी टॉपर टॉप कर विद educaptain, तुम भी टॉपर टॉप कर विद educaptain, तुम भी टॉपर टॉप कर विद educaptain है ये मजा भी पढ़ाई भी ये Boards Booster.
पढ़ने कैसे वाले, ये जितनी भी हाईलाइटेड मैंने चीज़ की हुई है मैं सिर्फ उसको रीड करूंगा और आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा चैप्टर जो है तसल्ली से समझ में आने लग जाएगा। चैप्टर का जिसका जो टाइटल है वो है I want to drive a car. यहाँ पे मुके, मुकेश कहता है कि मैं अपना खुद का मास्टर बनूंगा, मैं जो कर रहे हैं ना हम वो करना नहीं चाहता, मैं क्या बनना चाहता हूँ, एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ। और उसने ये बात इतने इतने कॉन्फिडेंस के साथ कही है, तो हमारी ऑथर उनसे पूछती है तुम्हें गाड़ी के बारे में कुछ पता भी है? वो कहता है मैं सीख लूंगा कि गाड़ी चलाते कैसे। और उस, और जब वो कह रहा था ना, उन्होंने स्ट्रेट जो है हमारे ऑथर की आंखों में देखा और इस तरीके से देखा कि उसकी बातों में और उसके देखने के नज़रिए में बहुत कॉन्फिडेंस हमारे ऑथर को झलक रहा था। और वो कहते हैं कि उसका ये जो, ये जो ड्रीम है, ये फिरोज़ाबाद की वो गलियां जहाँ पे बहुत मिट्टी, अ, जो है आती है, बहुत लोग छोटे-छोटे घरों के अंदर अंधेरे के अंदर बैठ के काम करते हैं, वहाँ पे इसका ड्रीम जो है ये पनप रहा है। और फिरोज़ाबाद किस लिए जाना जाता है? फिरोज़ाबाद जाना जाता है बैंगल्स के लिए, चूड़ियों के काम के लिए। अब यहाँ पे क्या कहते हैं, फिरोज़ाबाद को जो है इंडियाज ग्लास ग्लोइंग इंडस्ट्री भी कहते हैं। यार देखो, ग्लास ग्लोइंग इंडस्ट्री कौन सी होती है हमारी?
एक ऐसी इंडस्ट्री जहाँ पे बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से जो है हमारे ग्लासेस बनाए जाते हैं। जैसे कि अगर मुझे जग बनाना है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक बहुत बड़ी भट्टी होती है, उसके अंदर कुछ रॉ मटेरियल डालते हैं, एक लंबी सी स्टिक होती है, और कभी आप देखना, आपने कभी ग्लास को बनते हुए देखो, वो लिक्विड सा पिघलता हुआ आता है, उसको फिर उस स्टिक के ऊपर उस लिक्विड को जो है लपेट लिया जाता है आगे की तरफ, और पीछे से ऐसे ब्लो किया जाता है, उसके अंदर फूंक मारी जाती है। वो स्टिक के आगे से जब वो ऐसे फूल जाता है, फिर जो हमारे उनके पास इक्विपमेंट्स होते हैं उनसे उनको शेप दी जाती है। तो यहाँ पे ऐसे ग्लास ग्लोइंग का काम होता है। लेकिन फिरोजाबाद में ऐसा नहीं है, वो हाईली इक्विपमेंट, इक्विपमेंट्स उनके पास नहीं है। वहाँ पे क्या है, छोटे-छोटे घर के अंदर जहाँ लाइट भी नहीं आती है, गुप अंधेरा होता है उनके घरों के अंदर, वो लालटेन के अंदर क्या कर रहे होते हैं, चूड़ियों का काम कर रहे होते हैं। कैसे करते, क्या करते, वो सारी बात करूंगा, देखना। वो कहता है कि where the families have spent generation working around furnaces, welding glass, making bangles. वो कह रहे हैं कि उन घरों के अंदर, छोटे-छोटे घरों के अंदर पीढ़ियां निकल गई है लोगों को, क्या करते हुए, वो जो उनके पास क्या होता है, कांच आया, ठीक है, उसको वो पिघलाकर क्या बनाते हैं, चूड़ियां बनाते हैं, ठीक है। और वहां पे क्या कहते हैं, women in the land it seems, वहाँ पे सब जो है सारी औरतें सब कुछ सब यही काम कर रहे हैं, ठीक है। और ये क्या है, ये इलीगल है चिल्ड्रन के लिए कि वो उन, जो है ये काम करे, और इतने हाई टेम्परेचर पे वो जो है फर्नेंसेस वहाँ पे काम, ये जो ये जो शीशा आपका पिघलता है ना, उसको शेप देनी होती है, ये बहुत ही ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे होता है, तो ये क्या है, इलीगल है। वो कहते हैं कि अगर इस लॉ को बहुत ढंग से इंप्लीमेंट कर दिया जाए ना, तो फिरोजाबाद में ऐसे बीस हज़ार बच्चे हैं जो ऐसे हॉट फर्नेसेस के आगे बैठ के काम करते हैं, वो मुक्त हो जाएंगे। और उससे होता क्या है, वो अपने उनकी जो रोशनी होती है, क्योंकि वो अंधेरे के अंदर जो है, अब जैसे क्या है, कभी आपने उसको देखा है जो वेल्डिंग कर रहे होते हैं, जो हमारे वेल्ड, वेल्ड, जो वेल्डिंग करते हैं लोग, कभी आप उस बीम को देखते हो तो आपकी आंखों में एकदम से चौंधा पड़ता है, ठीक है। आप जब एकदम से उसको देख के कहीं और देखते हो तो आप एकदम से ब्लर से ब्लर हो जाती है। तो वहां पे बच्चे करते क्या है, बचपन से ही वो इतने हाई फर्नेसेस को देखते हैं कि उनकी आंखें जो है एक सर्टेन एज तक आते आते खत्म ही हो जाती है, अंधे हो जाते हैं वो लोग, ठीक है। तो फिर यहाँ पे वो कहती है कि मैंने किसी से पूछा, मैंने मुकेश से पूछा कि चलो जरा मुझे कोई अपने घर लेके चलेगा, तो मुकेश जो बहुत प्राइड प्राउड करके कहता है कि नहीं नहीं मेरे घर पे चलो, क्योंकि वो अभी नया बना है। एक होता है ना कि भाई जब किसी का घर नया बनता है तो वो बड़ा खुश होता है कि यार मेरे घर पे आओ, मेरा घर नया बना है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो कहते हैं कि जब मैं वहाँ पे जा रही थी ना गलियों के अंदर, stinking lanes choked with garbage, past homes that remains hovels with crumbling walls. यहाँ पे देखो, सुन, सुनना मेरी बात, कहती है कि भाई नाली कचरा बिल्कुल भरा पड़ा है वहाँ पे गलियों के अंदर, और यहाँ पे क्या है, चोक्ड विद गार्बेज, जो कि नालियाँ जो है बिल्कुल गार्बेज से भरी हुई है। Past home that hovels, hovels का मतलब होता है आपका अ, अच्छा यहाँ पे आपको ना मेरे पीछे ये वर्ड मीनिंग छुप रहे होंगे, तो मैं ज़रा स्क्रीन से थोड़ी देर के लिए आउट होता हूँ ताकि आपको जो है ये दिख जाए, ठीक है। अभी आपको वर्ड्स प्रॉपर दिख रहे होंगे। हाँ, अब क्या कहता है, कहता है past homes that remains hovels with crumbling walls. Hovels का मतलब क्या हो गया भाई, समथिंग that moves unsteadily, जैसे कि वो दरवाजे होते हैं ना ऐसे खुलते हैं, इस तरीके से दरवाजे खुलते हैं। मतलब कि तो इस तरीके के उनके दरवाजे हैं जिनके घर के अंदर क्या है, विंडोज़ भी नहीं है और वो घर जो है भरा पड़ा है, crowded with families of humans and animals coexisting in primeval state. मतलब कि वो कह रहे हैं कि वो छोटे छोटे घरों के अंदर जहाँ पे दरवाजे के बिल्कुल खराब है, जहाँ पे कूड़े कचरे भरे पड़े हैं, वहाँ पे बहुत सारे लोग भरे हुए हैं छोटे से घर के अंदर, उनके साथ साथ जानवर भी पनप रहे हैं वहाँ पे। जानवर पनपने का क्या मतलब है कि भाई वहाँ पे जो छोटे छोटे कीड़, कीट, कीड़े भी हो चुके हैं, किसी के घर में कोई जानवर पला हुआ है, किसी के अंदर क्या है, तो वो सारे एक साथ रहते हैं बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कि जो है अर्लीस्ट हिस्ट्री में जैसे पहले लोग रहते थे। प्रीमेल का मतलब हो गया जैसे हिस्ट्री में लोग पहले रहते थे, ठीक है। तो कहते हैं कि वो भी एक ऐसे ही घर के आगे रुका, ठीक है, bang a wobbly iron door, उसने क्या करा, पैरों से लात मारी एक आयरन के डोर को, और उसका जो अपने घर के अंदर जब वो एंटर हुआ तो कहता है we enter a half build shack, one, uh, in one part of it thatched with uh, dead, dead grasses is firewood uh, stove over. यहाँ पर वो कहता है कि साइड में एक चूल्हा लगा हुआ है जिसके ऊपर क्या है, डेड ग्रासेस रखी हुई है, और वहां पे क्या बन रहा है, वहां पे बन रही है पा, पालक की पत्तियां रखी हुई है जो कि सिजल साउंड कर रही है, ऐसे ऐसी वाली साउंड आ रही है सिजलिंग की। और वहां पे एक एल्यूमिनियम की प्ले, प्लेट भी रखी हुई है जिसके ऊपर कटी हुई क्या रखी हुई है, सब्जियां रखी हुई है। अब मैं जरा एक बार स्क्रीन पे आ जाता हूँ। उसके आगे लिखा हुआ है आपका फ्रेल। फ्रेल का मतलब क्या होता है भाई? फ्रेल का मतलब होता है बहुत ही फिजिकली जो वीक होता है उसका मतलब फ्रेल होता है, ठीक है। तो कहते हैं frail women is is cooking the evening meal for the whole family. एक बिल्कुल दुबली पतली सी जो फीमेल है वो पूरी फैमिली के लिए क्या बना रही है, खाना बना रही है। और वो स्माइल करती है मुझे देख के, और उसकी आंखों में क्या है, धुएं की वजह से उसकी आंखें बिल्कुल भरी हुई है। और वो वुमेन कौन है? वो मुकेश के बड़े भाई की क्या है, वाइफ है, जिसको बहू का दर्जा जो है उन्होंने दिया हुआ है। और वो एक अपने में रिस्पेक्ट होल्ड करती है क्योंकि वो उस घर की बहू बन गई है। हालांकि उसकी उम्र इतनी नहीं है, देखो not much older in years, उसकी उम्र इतनी नहीं है, बट उसको एक रिस्पेक्ट दे दी गई है। क्यों? क्योंकि वो उस घर की क्या है, बहू है। और जो कि किन की देखभाल करती है, उसके ऊपर चार्ज है तीन लोगों का। एक तो उसका हस्बैंड जो कि मुकेश का भाई है, एक मुकेश और उनके जो पापा हैं उनका चार्ज उसके ऊपर है, उनकी देखभाल करती है वो, ठीक है। फिर कहते हैं कि जब एक कोई ओल्ड मैन उनके घर के अंदर आता है तो वो, वो जो लेडी है वो क्या करती है, जो मुकेश के भाई की आ, मतलब मुकेश की जो भाभी है वो एक टूटी हुई वॉल के पीछे छुप जाती है और फिर क्या करती है, एक veil close to her face, मतलब कि वो ऐसे पल्लू को ऐसे सर पे लेकर आ जाती है, ऐसे पल्लू को आगे लेकर आ जाती है। तो कहते हैं कि ये उनके कस्टम की डिमांड है ऐसी कि जो डॉटर इन लॉ होगी वो उनके बड़े एल्डर्स के सामने ऐसे पल्लू ऐसे आगे कर लेगी, ठीक है। In this case the elder, वो क्या है, वो एल्डर भी एक इम्पोवर्स्ड बैंगल मेकर है, वो बहुत ही मतलब एक गरीब सा वो भी बैंगल मेकर है। वो क्या कहते हैं, जो कि अपने घर को रेनोवेट भी नहीं करा पाया और अब send his two sons to school, जो कि ना ही अपने बच्चों को पढ़ा पाया, ना ही अपने घर को रेनोवेट कर पाया। वो सिर्फ जो कर पाया वो अपने बच्चों को जो आर्ट है, बैंगल्स बनाने की जो कला है, वही उनको सिखा पाया। फिर वो कहता है कि ये इनके क्या है, कर्म है, यही इनकी डेस्टिनी है। वो मुकेश की ग्रैंड मदर कहती है, जिन्होंने खुद अपने सामने अपने पति को अंधा होते हुए देखा है। क्यों? क्योंकि उनके पति क्या करते थे, बैंगल्स के ऊपर पॉलिश करते थे। जो पॉलिश होती है ना, उसके ऊपर से ऐसी डस्ट निकलती है कि वो आंखों को अंधा कर देती है। वो कहते हैं कि इस मतलब इस इस चीज़ से कभी कोई बाहर आ पाया है? वो उसकी दादा दादी माँ बोलते हैं कि भाई यहाँ पे फिरोजाबाद के अंदर अगर, अगर आप देखोगे ना, हर गली, हर घर के अंदर, हर यार्ड के अंदर, हर एक छोटी छोटी जगह पे आपको यही मिलेगा, बैंगल का काम मिलेगा। इससे बाहर क्या कभी कोई आ पाया है? नहीं आ पाया है। कहते हैं स्पाइरल ऑफ बैंगल्स। और वो बैंगल्स किस किस तरीके के, सनी गोल्ड है, paddy green, royal blue, pink, purple, सारे ही कलर जो कि आपको एक, एक मतलब रेनबो के अंदर देखने को मिलते हैं, वो सारे ही कलर की चूड़ियाँ आपको जो है यार्ड के अंदर उनको पाइलअप होके जो है रखी हुई है। फिर उनको क्या करते हैं, इनको जो है रेडी के ऊपर, यहाँ पे जो है ना फोर व्हील हैंड क्राफ्ट का होता है, आपके रेडी के ऊपर रखा जाता है। और फिर यंग मैन जो होते हैं उनको नैरो लेन्स के अंदर और शैंटी टाउन के अंदर इनको लेके जाके बेचते हैं। नैरो लेन्स मतलब शैंटी टाउन क्या हो गया भाई आपके, एक यहाँ पे लिखा है a deprived area on the outskirt of a town, ठीक है, एक ऐसा पिछड़ा हुआ एरिया, वहीं पे जाके जो हमारे मिडल मैन है ये उनको बेचते हैं, जो भी हमारे दलाल वगैरह आते हैं उनको बेचते हैं, फिर वो जाके अपना आगे प्रॉफिट कमाते हैं। तो यहाँ पे वो ही ऐसा काम करते हैं। फिर कहते हैं उसी मतलब ऐसे ही एरिया के अंदर क्या हो रहा होता है, और dark hutment next to lines of flames flicking of flickering oil lamps sit boys girls with their father and mother. वहाँ पे कहता है कि अंधेरे के अंदर जहाँ पे जो लैंप जलाए जाते हैं, तेल से लैंप जलाए जाते हैं, वहाँ पे लड़के लड़कियाँ अपने मम्मी पापा के पास साथ बैठ के किसका काम करती हैं, बैंगल्स का काम करती हैं, उनको पिघला के उनको जो है शेप देने का काम कर रहे होते हैं, ठीक है। जिसकी वजह से क्या होता है, वो एक जब तक एडल्ट होते हैं उनकी आंखों की रोशनी खो जाती है। क्यों? क्योंकि वो बहुत हाई फ्लेम पे देख के काम कर रहे होते हैं और चारों तरफ अंधेरा होता है। फिर बात करते हैं सविता की, जो कि एक यंग लड़की है, बहुत यंग है, जिसने एक डार्क पिंक ड्रेस पहनी हुई है। ड्रैप पिंक ड्रेस मतलब ड्रैप का मतलब हो गया जो कि जिसके अंदर कलर भी नहीं है, बहुत ही खराब सी मैली कुचली सी है, और वो सोल्डरिंग ऑफ ग्लास करे। सोल्डरिंग का मतलब क्या हो गया, आप कभी अगर ऐसे फ़ोन ठीक कराने गए होंगे तो आपने देखा होगा वो जो फ़ोन ठीक करने वाला एक टांका मारता है, किसी एक, एक मशीन सी होती है, वो उसे टांका मारता है, वो बड़ी आगे से जैसे ही वो टांका मारता है ना वैसे धुआं निकलता है। तो वैसे ही उन पीसेस पे क्या कर रही है, ऐसी मशीन से टांका मार रही है, पर वो ऐसा नहीं कि बिजली से चलती है मशीन, नहीं, वो उसको गर्म करती है और फिर टांका मारती है। और वो बिल्कुल इसी तरीके से कर रही है जिस तरीके से टोंग्स ऑफ मशीन, मतलब कि जैसे मशीनों के हाथ काम करते हैं ना, इतनी तेज तेज वो काम करती है, उसे इतने शार्प तरीके से वो टांका मारती है। फिर हमारी हमारी जो ऑथर है वो सोचते हैं कि I wonder if she knows the sanctity of the bangles she helps to make. वो कहते हैं क्या इसको इस काम की पवित्रता पता है कि ये जो काम कर रही है एक्चुअल में है क्या? ये एक औरत का सुहाग है, ऑस्पिशियसनेस इन मैरिज, मतलब कि ये, ये जो चूड़ियाँ हैं ये एक दिखाती है औरत को कि हाँ वो एक सक्सेसफुल मैरिज का पार्ट है, वो एक अच्छी बहू है, अ, ये बहुत ही एक सुहाग की निशानी वाला काम कर रही है। वो कहते हैं लेकिन इसको बहुत जल्दी पता चल जाएगा जब उसकी खुद के सर के ऊपर एक अ, लाल कलर का पल्लू आ जाएगा, उसके हाथ में भी जो होंगी बैंगल्स, जब उसके हाथ में भी चूड़ियाँ होंगी और जब वो भी एक दुल्हन बन जाएगी, ठीक उसी तरीके से जो कि एक ओल्ड वुमेन उसके साथ में बैठी हुई है, जो कि, अ, एक ब्राइड बनी थी, अ, एक दुल्हन बनी थी बहुत साल पहले। कहती है कि उस जो उस लड़की के साथ में वो जो औरत बैठी है उसके हाथ में बैंगल्स तो है बट उसकी आ-, आँखों में रोशनी नहीं है। फिर वो जो औरत है वो कहते हैं एक वक्त सैर भर खाना भी नहीं खाया। एक वक्त सैर भर का मतलब हो गया भर पेट खाना भी नहीं खाया। वो अपनी ड्रेन्ड वॉइस के अंदर बोलती है, बहुत ही ख़राब वॉइस के अंदर कहती है कि हमने आज तक कभी एक वक्त का खाना भी ठीक से नहीं खाया, फुल मील हमने अपनी प्रॉपर एंटायर लाइफ में नहीं देखी, नहीं खाई हमने। फिर वो अपने हस्बैंड के बाद ब-, बताते हैं, her husband an old man with flowing beard. Flowing का मतलब होता है बहुत ही ख़राब सी बियर्ड है, वाइट कलर की फ्लोइंग सी बियर्ड है, जो कि कहता है कि मुझे कुछ नहीं आता इन चूड़ियों के अलावा, ठीक है। I and all I have done is a house for the family to live in. कहता है कि मुझे इन चूड़ियों के काम के अलावा कुछ नहीं आता और बस मैंने अपनी ज़िंदगी में यही किया है कि मैंने अपने घर वालों के लिए एक घर बना दिया है ताकि वो अपना सर एटलीस्ट ढक सके। अब वो घर ऐसा नहीं कि वो घर है, नहीं, वो झोपड़ी है यार, उसके ऊपर टीन डली हुई है, मतलब ख़राब सा घर है बट वो घर है। फिर वो कहते हैं कि hear him one wonders if she है if he has achieved what many have failed in the in their life time. हमारी ऑथर कहती है, कहते हैं अगर मैं इसको देखूँ ना तो बहुत से लोग दुनिया में ऐसे हैं जो कि ये कर पाए ना वो वो भी नहीं कर पाते हैं, वो अपनी खुद की एक छत भी पूरी लाइफ टाइम में नहीं बना पाते हैं। एटलीस्ट इसके पास जो है एक सर छुपाने के लिए छत है, ठीक है। The cry anything except, uh, expect business of making not enough for, uh, ठीक है। यहाँ पे ये कह रहा है कि, कि भाई इनके पास जो पैसा आता है ना, इससे, इस काम से जो पैसा आता है वो सिर्फ इतना ही आता है कि आगे चल के इस बिजनेस को थोड़ा सा एक्सपैंड कर सके। एक्सपैंड से मेरा मतलब है कि बस ये उसका रॉ मटेरियल ले, लेके आ पाए और थोड़ा बहुत खाना खा पाए, ये भरपूर खाना भी नहीं खाते, ठीक है। अ, और जो यंग मैन है, उनके बच्चे वगैरह जो है वो भी लेमेंट का मतलब हो गया, वो भी यही कंप्लेंट करते हैं, उनकी भी कंप्लेंट यही है कि फिरोजाबाद के अंदर यही हो चुका है। Years of mind numb toil have killed initiative and the ability to dream. कहते हैं जो सदियों से चलती हुई जो चीज़ें आ रही है ना, ये यहाँ पे इतना थका दिया है इन लोगों को, ये मेंटली इतने थक चुके हैं, ये फिजिकली इतने थक जाते हैं कि ये इनिशिएट ही नहीं कर पाते सपना देखना, ये सोच ही नहीं पाते बेचारे, दिन रात उस हाई फंडेंस के आगे काम करके इतना ज़्यादा थक जा देते हैं, नहीं थक, नहीं देख पाते हैं। फिर ये उनसे बोलती है कि why not organise yourself in a cooperative. Cooperative का मतलब होता है कि तुम अपनी एक यूनियन क्यों नहीं बनाते, सारे जो लोग एक जैसा काम करते हो अपनी यूनियन बनाओ ताकि तुम्हारी आवाज़ भी उठ, उठ सके, तुम भी किसी के आगे अपनी आवाज़ उठा, उठा सको, ताकि जो दलाल तुम्हारे बीच का कमीशन खाते हैं, तुम अगर भाई साथ एक साथ आ जाओगे और तुमने रेट डिसाइड कर लिया कि हमारी यूनियन ने एक रेट डिसाइड किया, इससे नीचे हम नहीं जाएँगे, तो ये दलाल की मंजाल है कि तुमसे जो है आ, कम रेट के ऊपर खरीद लो, तुम अपनी यूनियन बनाओ तो सही। वो कहता है कि, कि भाई हम, हम नहीं बना सकते क्योंकि ask a group of man who have fallen in the vicious circle. वो कहते हैं कि भाई वो मिडिल मैन की बात कर रही है कि तुम्हारे, तुम्हारे बाप दादाओं को ये जो है आ, ये पागल बना चुके हैं, ट्रैप के अंदर फंसा चुके हैं, तुम ऑर्गेनाइज हो जाओ, तुम कोऑपरेटिव बना लो, तुम, तुम जो है एक यूनियन बना लो। वो कहते हैं कि अगर हमने यूनियन बना ली, अगर हम ऑर्गेनाइज हो गए तो ये हमें जो है होल्ड अप का मतलब होता है कि ड्रैग विद एफर्ट्स और force by police, beaten, drag to jail for doing something illegal. वो कह रहे हैं कि ये हमें बहुत मारेंगे, हमें जेल के अंदर ले जाएँगे क्योंकि हम जो है इलीगल काम कर रहे हैं, क्योंकि बच्चों को तो काम नहीं करा सकते ना। कहते हैं कि हमारा कोई लीडर नहीं बनना चाहता, कोई बन भी नहीं सकता हमारा लीडर। कहते हैं कि their fathers endlessly moves from poverty. वो कहते हैं कि यहाँ पे जो बातें भी चलती हैं इनके बेचारों के सदियों से यही चलती आ रही है कि इनके बाप दादा भी पॉवर्टी के अंदर रह गए और ये भी बेचारे पॉवर्टी के अंदर ही जो है रह गए। और वो कहते हैं कि मुझे दो डिफरेंट वर्ल्ड दिखते हैं, पहले वो जो कि इस पॉवर्टी के जाल के अंदर फंसे पड़े हैं और अपनी इस कास्ट के जो, जो कि चूड़ी बनाने वालों की कास्ट होती है उस कास्ट के बर्डन के अंदर दबे पड़े हैं, और दूसरे साहूकार, वो जो मिडल मैन है, वो जो पुलिस वाले हैं, जो कीपर्स ऑफ लॉ है, ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं, दूसरी तरफ वो है जिन्होंने ये जो बैग, ये जो बैगेज है, ये इनके कंधों के ऊपर इतना भारी सामान रख दिया है कि ये इनको इनसे कभी बाहर नहीं आ पाएँगे। Before he aware he accept it's naturally as his father. अब वो यहाँ पे कहता है कि कुछ और करने का मतलब है डेयर करना, और डेयर का मतलब है कि ग्रो नहीं करना। और वो कहती है कि जब मैं ये देखती हूँ ना कि मुकेश की आँखों में वो चमक मैं देखती हूँ कि मुझे इससे अलग हटके करना है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि भाई मुकेश कहता है कि मुझे चूड़ी वाला काम नहीं करना। अब आप ये खुद देख रहे हो कि मुकेश का बड़ा ड्रीम क्या है, उसका ड्रीम है मोटर मैकेनिक बनना। हम जो है मोटर मैकेनिक को एक छोटी सी नज़र से देखते हैं, बट उनके लिए ये काम भी बहुत बड़ा दिख रहा है। तो आप खुद सोच सकते हो कितने गरीबों, गरीबी के अंदर जो है वो रहते हैं। तो कहते हैं कि फिर I will work, do you have also dream of flying a plane वो कहते हैं कि, कि हमारी ऑथर पूछती है क्या तुम्हारा प्लेन उड़ाने का भी कोई ड्रीम है? His small murmur embarrassed and not yet turn into regret तो हम वो मुकेश कहता है कि नहीं ऐसा तो नहीं है मेरा, लेकिन उसको कोई इस बात का रिग्रेट नहीं है क्योंकि यहाँ पे मुकेश को पता है कि मैं भी बहुत छोटा हूँ, मेरे पास एंडलेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं आगे। तो फिर आगे कहता है कि few aeroplanes fly over Firozabad. तो कहते हैं कि हाँ कुछ प्लेन तो यहाँ पे फिरोजाबाद के ऊपर से भी उड़ते हैं। I hope आपको क्लैरिटी मिली होगी इस चैप्टर के अंदर यार। तो ये एक क्वेश्चन जो है ये प्रॉपर आप करके चले जाना। अभी हमारा जो अगर कुछ घंटे के अंदर आपका एग्ज़ाम है, नहीं तो आपको एप्लीकेशन के ऊपर प्रॉपर जो है क्वेश्चंस की पीडीएफ मिल जाएगी। मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताना आपको कैसी इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन लगी है। मिलता हूँ ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye bye and take care.